Hello And welcome दोस्तों। दोस्तों मैं कुलदीप भंडारी, मेरा YouTube channel tech of tally and GST में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि Canara Bank Ka KYC form कैसे फिलअप किया जाता है। यदि आप अभी तक Canara Bank में अकाउंट खुलवाए हैं और आप फुल kyc नहीं करवाए हैं और आपको बैंक की तरफ से मैसेज आता है kyc करवाने के लिए और आप kyc करने जाएंगे बैंक तो आपको एक फॉर्म देगा, उसे फिलअप करना होगा। तो वो फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख रहे हैं Canara Bank Ka KYC अपडेशन फॉर्म है। तो आपको इस तरह का फॉर्म मिलेगा, बैंक में जाइएगा, इसे कैसे फिलअप करेंगे डिटेल में बताऊंगा। तो यहाँ पे आपका ब्रांच, जिस ब्रांच में आप अकाउंट ओपन करवाए हैं उस ब्रांच का नाम लिख दीजिए। मेरा सेक्टर टेन ए में अकाउंट है तो यहाँ पे लिख दिया हूँ सेक्टर टेन ए। और यहाँ पे आपको नाम, यानी कि आपका नाम क्या है पासबुक पे, जो यहाँ पे आपको अपना नाम भर देना है, नाम फिलअप कर देना है। नाम फिलअप करने के बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर, आपको अपना अकाउंट नंबर पूरा फिलअप कर देना है। उसके बाद फादर्स नेम, तो यहाँ पे आपको अपने पिताजी का नाम लिख देना है। पिताजी का नाम लिखने के बाद यहाँ पे मदर्स नेम, यानी कि अपने माँ का नाम लिख देना है, मम्मी का। और यहाँ पे आपको date of birth fill up कर देना है, जो आपकी जन्मतिथि है। और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है जो बैंक में रजिस्टर करवाए हैं। और यहाँ पे आपको पैन नंबर लिख देना है यदि आप पैन कार्ड बनवाए हैं तो। पैन नंबर लिखने के बाद यहाँ पे एड्रेस, यानी कि आपका जो एड्रेस पूरा है फिलअप यहाँ पे कर देना है। एड्रेस फिलअप करने के बाद यहाँ पे आपको प्रूफ इनक्लोज्ड, यानी कि यहाँ पे आपको टिक लगाना है कि आपके पास कौन-कौन सा प्रूफ है। मेरे पास आधार कार्ड है, आधार, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है। तो यहाँ पे आपके पास जो प्रूफ है उस पर टिक लगा सकते हैं। यदि फ्रेंड्स आपके पास प्रूफ नहीं है तो अदर पे टिक करके यहाँ पे आप अपना मेंशन कर सकते हैं कि कौन सा प्रूफ आप देना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे आपको प्लेस भरना है, प्लेस भर देना है, प्लेस भर देना है और यहाँ पे डेट भर देना है और यहाँ पे आपको अपना हस्ताक्षर कर देना है। जैसे आप हस्ताक्षर करते हैं तो यहाँ पे मैं अपना हस्ताक्षर कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत ही आसान तरीका से ये KYC form Canara Bank का फिलअप हो चुका है। इसके साथ आपको अपना डॉक्यूमेंट अटैच करके बैंक में जमा कर देना और kyc आपका हो जाएगा। फ्रेंड्स तो इसी तरह से आपको kyc form fill up करना रहता है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।